तो इस वीडियो में हम जानेंगे datatype क्या होता है। तो datatype बेसिकली क्लासीफाई करता है type of the data that a variable can hold. ये java को बताता है कि जो वैल्यू हम स्टोर कर रहे हैं कंप्यूटर में वो किस टाइप की है और वो कितना मेमोरी लेगी कंप्यूटर में। तो datatype बेसिकली कंप्यूटर को जानकारी देता है। किस बात की जानकारी देता है? पहली जानकारी कि उसका साइज़ क्या है, ओके, और दूसरा उसका नेचर क्या है। जब मैं बोल रहा हूँ नेचर, इसका मतलब है टाइप, ओके, डेटा का टाइप कौन सा है। तो ये दो इन्फॉर्मेशन हमको पता चलती है java को, बेसिकली java के थ्रू कंप्यूटर को पता चलती है कि कितनी साइज़, कितनी, आ, कितना रिजर्व करना है मेमोरी में और उसका टाइप क्या है। तो datatype जो है दो टाइप का होता है java में। एक होता है प्रिमिटिव datatype, ओके, और दूसरा होता है नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप्स। पहले हम देखेंगे प्रिमिटिव डेटा टाइप्स क्या होते हैं। तो प्रिमिटिव डेटा टाइप्स भी दो टाइप के होते हैं, पहला न्यूमेरिकल्स और दूसरा नॉन न्यूमेरिकल्स। ये दो टाइप के डेटा टाइप्स होते हैं प्रिमिटिव डेटा टाइप्स के अंदर। अब सबसे पहले हम देख लेते हैं न्यूमेरिकल्स क्या होता है। Let's see numericals क्या होते हैं। तो न्यूमेरिकल्स में जो datatype हमको मिलेंगे, सबसे पहले होता है बाइट, ओके, ये एक बाइट की मेमोरी लेता है मैं कंप्यूटर में। दूसरा होता है शॉर्ट, ये लेता है दो बाइट की मेमोरी, इसका रेंज होता है माइनस वन ट्वेंटी एट से वन ट्वेंटी सेवन, मतलब कि आप one twenty, minus one twenty eight से लेकर वन ट्वेंटी सेवन तक की वैल्यू स्टोर कर सकते हैं। और टू बाइट की वैल्यू है, इसका रेंज है thirty two seven six eight to thirty two seven six seven. Similarly हमारे पास और भी डेटा टाइप्स हैं, integer datatype है, ये फोर बाइट लेता है, ओके। लॉन्ग होता है, ये एट बाइट लेता है।
float होता है, ये decimal को स्टोर करने के लिए होता है। ये जो है होल नंबर स्टोर करता है, ये दोनों होल नंबर। एंड अगर आपको decimal टाइप स्टोर करना है तो आप कौन सा वैल्यू स्टोर करोगे? सो decimal में हो गया आपका 71.87 हो गया। तो ये जो है float टाइप जो है फोर बाइट को रिप्रेजेंट करता है और डबल होता है। डबल में आप फोर बाइट से ज़्यादा स्टोर कर सकते हैं, एट बाइट स्टोर कर सकते हैं। तो seven ninety seven one four two three इतना वैल्यू आप स्टोर कर सकते हैं ये दोनों का यूज़ करके। ओके, तो इसको हम समझेंगे और थोड़ा डीप में समझते हैं कि ये स्टोर क्या करता है, क्या कैसे स्टोर करता है। तो एक एग्जांपल से समझते हैं। फॉर एग्जांपल आपके पास एक, आपके घर में चार कंटेनर है, ओके, ये पानी स्टोर करने के लिए। तो ये सारे के सारे आइडेंटिकल हैं और सबका जो कैपेसिटी है ट्वेंटी एम एल है। ट्वेंटी एम एल से ज़्यादा आप स्टोर नहीं कर सकते। तो फॉर एग्ज़ाम्पल इसमें सेवन लीटर स्टोर है, seven millilitre sorry twenty litre है, इसमें सात लीटर स्टोर है, इसमें दस लीटर स्टोर है, ओके, और इसमें बारह लीटर स्टोर है, इसमें पंद्रह लीटर स्टोर है। तो सारे के सारे कंटेनर्स एक जैसे दिखते हैं। तो अब आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपको कौन सा जो कंटेनर है किस पर्पस के लिए। तो आपने क्या किया, आपने एक स्टिकर चिपका दिया हर एक कंटेनर पे, ओके। तो पहला स्टिकर आपने लगाया इसको बाथिंग के लिए, ठीक है। दूसरा वाला स्टिकर लगाया आपने ड्रिंकिंग के लिए। हर एक कंटेनर पे आपने चिपका दिया है। और ये हो गया जनरल पर्पस के लिए, और ये फॉर एग्जांपल गार्डनिंग के लिए। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि कौन सा कंटेनर किस पर्पस के लिए। आपने हर एक उस पर कंटेनर पे, आपने हर एक कंटेनर पे स्टिकर चिपका दिया। अब इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है ट्वेंटी, आप ट्वेंटी से ज़्यादा स्टोर नहीं कर सकते, ओवरफिल हो जाएगा। सिमिलरली कंप्यूटर में क्या होता है, बाइट्स होते हैं, यहाँ पे क्या है, लीटर्स हैं। मतलब कि हर एक मैटर जो होती है दुनिया में उसको स्टोर करने का, उसको मेजर करने का अपना अपना एक यूनिट होता है। जैसे लिक्विड है, लिक्विड को हम कैसे मेजर करते हैं, लिक्विड को करने के लिए जैसे हम लोग लीटर्स हो गया, लीटर्स मिलीलीटर्स पे ही करते हैं।
और कोई सॉलिड मैटर है, फॉर एग्जांपल राइस हो गया, तो हम क्या कहते हैं, फाइव के जी हो गया, राइट, हम कहते हैं यहाँ दस के जी हो गया। सिमिलरली अगर डेटा को स्टोर करना है, कितना डेटा स्टोर हुआ है, तो उसका भी कुछ यूनिट होना चाहिए। सो बाइट्स होते हैं, बाइट यूनिट है डेटा का, तो ये हमको आइडिया देता है कि कितना स्टोर हुआ है। ओके, हम one more information, one byte is equal to होता है एट बिट। ओके, एट बिट क्यों? वन बाइट is equal to होता है एट बिट। ओके, तो कंप्यूटर में क्या होता है कि हर चीज़ सिग्नल के फॉर्म में स्टोर होती है, ज़ीरो वन के फॉर्म में, तो वो ज़ीरो और वन की भाषा ही समझता है। ओके, टोटल एट बिट्स है। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है वो स्टोर कैसे करता है? वो इन्फॉर्मेशन स्टोर करता है बाइनरी फॉर्म में। तो जैसे zero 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 one zero, तो ये जो बाइनरी फॉर्म में जो भी स्टोर्ड है इसको आप कन्वर्ट करोगे तो वन ज़ीरो जो होता है वो है टू होता है। सिमिलरली अगर आपको थ्री स्टोर करना है तो यहाँ पर वन वन हो जाएगा। ओके, तो ये हुआ थ्री। थ्री कैसे आया? बेसिकली लास्ट वाला जो हुआ उसका हुआ two to the power zero plus two to the power one. So last से zero one two three four five ऐसे होते जाता है। तो two to the power one two हुआ plus two to the power zero one हुआ। किसी भी नंबर की अगर पावर ज़ीरो है तो वन हो जाता है, तो ये हुआ थ्री। सिमिलरली ऐसे ही कैलकुलेट होता जाता है। तो जहाँ पर वन है वहाँ पे हम एक्चुअल में उसकी पावर ले लेते हैं, जैसे कि two to the power one, और जहाँ पर ज़ीरो है वहाँ पे ज़ीरो ही मान लेते हैं। सो अगर टू कैलकुलेट करना है तो लास्ट में अगर ज़ीरो है तो two to the power one and then zero, और अगर हम और आगे बढ़ते जाएंगे तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो, तो इस तरीके से स्टोर होती है कोई भी वैल्यू मेमोरी में। ओके, जैसे ह्यूमन ब्रेन की मेमोरी होती है वैसे ही कंप्यूटर की अपनी मेमोरी होती है जहाँ पे वो डेटा स्टोर करता है। ओके, तो अब देखते हैं कि डेटा को स्टोर कैसे करते हैं। कंप्यूटर को हमको बताना है कि मेरे को टेन वैल्यू स्टोर करनी है और उसका datatype भी मेंशन करना है, तो मैं कैसे करूँगा। ओके।